नमस्कार, Prime tv में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ अनुष्का सिंह। देश भर में आज असत्य पर सत्य की जीत का पर्व Dussehra मनाया जा रहा है। कोरोना महामारी के बीच इस अवसर पर ramleela समितियों ने विजयादशमी मेले के लिए मैदान की सफाई से लेकर रावण का पुतला तैयार कर लिया है। वहीं लोग घर पर ही बैठकर यानी वर्चुअल तरीके से ravan dehan का कार्यक्रम देख रहे हैं। दिल्ली के ramleela मैदान में आमतौर पर डेढ़ सौ फीट का रावण बनाया जाता है, लेकिन इस बार रावण की ऊंचाई घटाकर सिर्फ पचास फीट कर दी गई है। वहीं यूपी के अलग-अलग जिलों में भी विजयादशमी का पर्व इस वक्त मनाया जा रहा है। जश्न का माहौल आज देखा जा रहा है। वहीं राजधानी lucknow सहित देश प्रदेश के कई जिलों में जश्न की तस्वीरें सामने आ रही हैं। तस्वीरें इस वक्त हम आपको पांच जिलों से दिखा रही हैं, जहां पर उत्तर प्रदेश के जिले रायबरेली, औरैया, lucknow, आजमगढ़ के आप तस्वीर देख पा रहे हैं। वहीं मध्य प्रदेश के जिले मंदसौर की तस्वीरें भी हम आपको दिखा रहे हैं, जहां पर रावण का पुतला दहन किया जा रहा है। रायबरेली में आप देख सकते हैं किस प्रकार से श्री राम ने रावण का वध किया। वहीं पर औरैया में भी कार्यक्रम का आयोजन किया गया है। lucknow में भी भव्य ramleela का आयोजन किया गया। साथ ही मंदसौर मध्य प्रदेश से आप तस्वीरें देख पा रहे हैं, जहां पर आप रावण का पुतला देख सकते हैं किस भव्यता के साथ उसको तैयार किया गया है। वहीं आजमगढ़ में भी ravan dehan कार्यक्रम आयोजित किया गया है। तो इस वक्त असत्य पर सत्य की जीत का जश्न पूरे भारतवर्ष में मनाया जा रहा है। Dussehra का पर्व इस वक्त पूरे भारत देश में मनाया जा रहा है। तमाम जिलों में इस वक्त रावण का पुतला दहन किया जा रहा है। असत्य पर सत्य की जीत का जश्न इस वक्त लोग मना रही है। कोरोना महामारी का असर भी इस बार इस त्योहार पर देखने को मिल रहा है, जहां कुछ जगहों पर आयोजन की मनाही कर दी गई है। वहीं कई जगहों पर रावण के पुतले का जो कद था उसे भी घटा दिया गया है। कोविड प्रोटोकॉल का सभी लोग पालन कर रहे हैं और कोविड प्रोटोकॉल का पालन करते हुए आज इस त्योहार को भव्यता से मनाया जा रहा है। पांच तस्वीरें इस वक्त आप टीवी स्क्रीन पर देख पा रही हैं, जहां पर रायबरेली, औरैया, lucknow, आजमगढ़ ये उत्तर प्रदेश के जिले हैं जहां पर इस वक्त Dussehra का पर्व बेहद ही शानदार तरीके से मनाया जा रहा है। वहीं मध्य प्रदेश के जिले मंदसौर की तस्वीरें भी हम आपको टीवी स्क्रीन पर दिखा रहे हैं। और इसी के साथ फिलहाल खबरों में इतना ही। देश दुनिया की बाकी की तमाम खबरों के लिए आप बने रहिए Prime tv के साथ। नमस्कार।